Hello दोस्तों, मेरा नाम है रुपेश, आप देख रहे हैं Technical Rupesh. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में कि internacia company, internacia company जिसका पूरा नाम है Internacia India marketing private limited company. Okay, and इसका जो ब्रांड है उसकी भी बात कर लेते हैं। इसका जो ब्रांड है वो है एंगुलर। ओके, जो इसका ब्रांड है एंगुलर। इसमें हम बात करने वाले हैं आज के मतलब जो 37 होता है, ओके, जो 37 होता है यानी कि जिसे बोलते हैं हम यहाँ पे Team Leader, शॉर्ट में बोलते हैं TL। ओके, जो 37 होता है यानी कि जो TL होता है उसे कितना प्रॉफिट मिलता है, यानी कि वो मंथ में यहाँ पे internacia company में कितना पैसा यहाँ पे कमा सकता है। Okay, A to Z information मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ 37 से रिलेटेड, यानी कि कितना जनरेशन प्रॉफिट मिलता है 37 को, ये मैंने यहाँ पे लिख रखा है कि जनरेशन प्रॉफिट, जनरेशन और कितनी जनरेशन तक मिलता है मैंने यहाँ पे ये भी लिख के रखा है। टोटल यहाँ पे 6 जनरेशन तक आ, मतलब 37 को यहाँ पे प्रॉफिट मिलता है। और अगर आप 37 हो या, यानी कि Team Leader हो तो आप अपने डायरेक्ट में कितने, कितने पार्टनर लगा सकते हो और जो डायरेक्ट में पार्टनर लगाओगे उनको आपको कितना कितना यहाँ पे पैसा मिलने वाला है, पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक जरूर करना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि ये नॉलेज यहाँ पर सभी को मिल सके। तो सबसे पहले हम ये डिक्लेयर कर लेते हैं कि 37 ओके आप बनते कैसे हैं। मैं एक चीज़ ये बता देता हूँ कि 37 आप बनते कैसे हो, यानी कि आप अगर आपकी रैंक 28% है ओके और आप अपने नीचे तीन 28 लगा लेते हो तो आपकी रैंक यहाँ पे 37 हो जाएगी। ओके, एंड इसका जो फुल कैलकुलेशन है वो मैंने आ, मतलब अपनी जो वीडियो है, वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाके देख लीजिएगा। यहाँ पे पूरा का पूरा आप यहाँ पे 37 बन जाओगे। ओके, यानी कि तीन अपने 28 नीचे लगा लोगे तो आपकी रैंक यहाँ पे 37 हो जाएगी। तो उस, इस ये चीज़ मैं बताऊंगा तो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाएगी, मेरा वीडियो डला हुआ है ऑलरेडी चैनल पे। ओके, वीडियो का लिंक भी मैं यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा तो आप वहाँ से जाके देख सकते हो ये चीज़। बात कर लेते हैं हम जनरेशन प्रॉफिट की। ओके, तो सबसे पहले मैं आपको ये डिक्लेयर कर देता हूँ कि जनरेशन होता क्या है। ओके, जैसे कि आप जनरेशन ये हो गई, आपकी रैंक है यहाँ पे 37। ओके, अगर आपके डायरेक्ट में यहाँ पे पार्टनर आ रहा है मान लीजिए 28, ओके, तो ये आपकी जनरेशन नहीं है। अगर ये वाला 28 काम करते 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 यहाँ पे 37 हो जाता है तो आपकी रैंक है वो यहाँ पे हो जाएगी, सॉरी रैंक तो आपकी मतलब सामने वाले बंदे की रैंक 37 हो जाएगी, ये आपकी यहाँ पे जनरेशन फर्स्ट जनरेशन हो गई। और अगर इसके नीचे भी कोई काम करते करते यहाँ पे 37 बन जाता है तो ये जो आपकी रैंक जनरेशन हो गई, ये वाली आपकी सेकंड जनरेशन हो गई। ओके, और अगर इसके नीचे भी कोई काम करते करते 37 बन जाता है तो आपकी जो रैंक है वो भी यहाँ पे सॉरी वो थर्ड जनरेशन हो गई इसके नीचे। तो ये होता है जनरेशन। ओके, तो अब इसमें जो जनरेशन प्रॉफिट होता है Team Leader का वो किस तरीके से यहाँ पे मिलता है, और अभी मैं डायरेक्ट में यहाँ पे कमीशन भी आपको बता दूंगा। ओके, बेसिकली मैं आपको बताऊं कि अगर आप 37 हो तो आप अपने डायरेक्ट पार्टनर में वैसे तो आप 3 से ही प्रमोट हो जाओगे। ओके, बट आपको अगर ज़्यादा चुल मची होती है किसी किसी के तो मतलब आप यहाँ पर 4 डायरेक्ट लगा सकते हो। ओके, तो डायरेक्ट में आप यहाँ पर 4% को लगा सकते हो। ओके, तो 4% को लगा सकते हो। तो फर्स्ट जनरेशन से हमें यहाँ पे मिलता है यहाँ पे 7%। ओके, यानी कि 7% कमीशन मिलता है फर्स्ट जनरेशन से। ओके, एंड इसके बाद सेकंड जनरेशन से मिलता है 4% कमीशन। ओके, यहाँ पे एंड थर्ड जनरेशन से मिलता है 2%, फोर्थ जनरेशन से मिलता है 1.5% और फाइव जनरेशन से मिलता है 1%, सिक्स जनरेशन से मिलता है 1%। ओके, तो ये इस तरीके से यहाँ पे चाहे आपका डायरेक्ट वन हो, डायरेक्ट वन में भी यहाँ पे 7% मिलता है फर्स्ट जनरेशन से, सेकंड में 4%, 2%, यहाँ पे 1.5%, 1% और यहाँ पे 1%। ओके, थर्ड, थर्ड डायरेक्ट में भी यहाँ पे 7%, 4%, 2%, 1.5%, 1%, यहाँ पे 1%। ओके, यहाँ पे भी फोर्थ डायरेक्ट में भी 7%, 4%, 2% and 1.5%, 1%, 1%। Okay, तो ये हो, ये हो जाता है यहाँ पर जनरेशन प्रॉफिट। एंड अब हम बात कर लेते हैं अगर आपके डायरेक्ट में जो पार्टनर आते हैं उसमें आप यहाँ पे कितना कमीशन कमा सकते हैं। तो मैं ये फटाफट से इरेज कर देता हूँ।
तो दोस्तों बेसिकली मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ कि मतलब टोटल अगर आप internacia company में ज्वाइनिंग करना चाहते हो तो आप चार रैंक से ज्वाइन कर सकते हो। पहली जो रैंक होती है हमारी फिफ्टीन रैंक, जो सेकंड रैंक होती है वो हमारी नाइनटीन रैंक, थर्ड रैंक होती है ट्वेंटी फाइव रैंक एंड आखिरी रैंक जो होती है वो हमारी ट्वेंटी एट रैंक। ओके, तो इन रैंक से आप यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हो। अब इनमें डायरेक्ट अगर आपको चा, चाहते हो कि डायरेक्ट मतलब कोई अगर इसमें से अगर आपका फिफ्टीन आता है तो आपको कितने परसेंट का यहाँ पे कमीशन मिलेगा डायरेक्ट में। जनरेशन प्रॉफिट मैंने यहाँ पे बता दिया, जनरेशन में तो उस परसेंट के हिसाब से मिलता है। ओके, बट यहाँ पे डायरेक्ट में जो आपको पैसा मिलने वाला है यहाँ पे चार हज़ार पचास रुपये का यहाँ पे लाइसेंस मिलेगा फ्री। ओके, एंड जितनी भी इसकी जो परचेजिंग होगी उसका यहाँ पे दस परसेंट पैसा मिलने वाला है। सेम सिचुएशन में ये ये नाइन्टी रैंक में चार हज़ार पचास रुपये का तो यहाँ पे आपको लाइसेंस मिलने वाला है एंड जो जितनी भी यहाँ पे परचेजिंग होगी उसका दस परसेंट कमीशन यहाँ पे मिलने वाला है थर्टी सेवन को। एंड सेम सिचुएशन यहाँ पे चार हज़ार पचास रुपये का यहाँ पे लाइसेंस मिलने वाला है और दस परसेंट यहाँ पे कमीशन मिलने वाला है परचेजिंग का। सेम सिचुएशन यहाँ पे चार हज़ार पचास रुपये का यहाँ पे लाइसेंस मिलने वाला है और दस परसेंट यहाँ पे कमीशन मिलने वाला है परचेजिंग का। तो ये चार रैंक से है और सबका यहाँ पे जो ज्वाइनिंग करने का जो अमाउंट होता है तो यहाँ पे अलग अलग होता है। तो यहाँ पे परसेंटेज के हिसाब से जो भी रैंक है यानी उस रैंक के हिसाब से यहाँ पे कमीशन बढ़ता जाता है। ओके, एंड इसके बाद मैं आपको बता दूं कि अगर थर्टी सेवन पे मान लीजिए आप थर्टी सेवन हो, ओके, आपके नीचे यहाँ पे ट्वेंटी एट आता है, ट्वेंटी एट आ गया, इसका कमीशन आपको मिल गया इसके अकॉर्डिंग एंड इसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे कमीशन मिल गया। अब ये ट्वेंटी एट अपने नीचे यहाँ पे कोई पर्सन लेके आता है ट्वेंटी एट, ओके, अगर ये ट्वेंटी एट ट्वेंटी एट ही लेके आएगा तो यहाँ पे आ, कुछ भी नहीं मिलेगा, यानी कि यहाँ पे इस पर्सन को जीरो मिलने वाला है। और अगर यहाँ पे नाइनटीन आता है, ओके, अगर ये नाइनटीन है यहाँ पे ट्वेंटी एट की जगह पे और यहाँ पे ट्वेंटी एट आता है तो यहाँ पे आपको पैसा मिलने मिलेगा। ओके, कैसे पैसा मिलेगा, एक फॉर्मूला होता है A minus B upon hundred into C. C बोले तो जो भी प्रोस्पेक्ट है उसकी परचेजिंग। ओके, यानी कि ए आपका ये हो जाता है, बी आपका ये हो जाता है, सी ये हो जाता है, जो पर्सन यहाँ पे ज्वाइन करने वाला है। ओके, तो यहाँ पे थर्टी सेवन माइनस के नाइनटीन अपॉन हंड्रेड। ओके, यहाँ पे जो सी है इसकी परचेजिंग लिखी जाएगी, जो भी इसकी ट्वेंटी एट की परचेजिंग होगी वो सपोज दैट मान लीजिए यहाँ पे आ, मैं एग्जांपल ले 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 रहा हूँ, यहाँ पे परचेजिंग है इसकी पचास हज़ार। ओके, तो इसके हिसाब से यहाँ पे जो भी कैलकुलेट गणित से करके अब मैं कैलकुलेशन <laughs> करूँगा तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा, बट जो भी यहाँ पे आंसर आएगा इसके हिसाब से इसे यहाँ पे कमीशन मिल जाएगा। फॉर्मूला सेम यही रहेगा सेम सिचुएशन में। और यहाँ पे 28 का मैंने बता दिया था आपको, यहाँ अगर यहाँ पे 28 है तो फॉर्मूले के अकॉर्डिंग देखेंगे तो ए यानी कि 28 माइनस ट्वेंटी एट हो जाएगा, तो यहाँ पे जीरो हो जाएगा, तो जीरो के अकॉर्डिंग जीरो हो जाता है। ओके, तो मुझे लगता है मैंने आपके सारे के सारे डाउट्स क्लियर कर दिए हैं, तो आप इसी चक्कर में एक लाइक तो ज़रूर कर दीजिएगा। हंड्रेड लाइक्स का टारगेट रहता है, ज़्यादा लाइक्स भी नहीं मैं मांगता। ओके, एंड लाइक्स के साथ साथ वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ऐसे वीडियो देखने के लिए internacia company से रिलेटेड। तब तक के लिए यहाँ पे मिलते हैं अगली वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग, जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।